हेलो, नमस्कार, प्रणाम, कैसे हैं आप लोग, आज मैं आप लोगों के लिए हर्मोनियम का पहला लेशन लेके आया हूँ, इस लेशन में मैं आपको इंट्रोडक्षन दूँगा हर्मोनियम का, अगर आपके पास हर्मोनियम हाए, तो ठीक है, अगर आप चाते हैं हर्मोनियम शीखना, तो आप छोटा सा एक प्यानो भी खरीद कर उस पे हर्मोनियम सीख सकते हैं, बजा सकते हैं, जैसे कि मैंने भी देख लीजिए, हमको भी सीखने का मन था, तो हमने एक छोटा सा प्यानो खरीदा, उसी कि माधियम से आविशी सीख सकते हैं, तो मैंने सोचा कि आप लोगों को भी बताओं कि आप एक छोटे से प्यानो पर भी हर्मोनियम बजाना सीख सकते हैं, तो आज मैं इसका इंट्रोड़क्शन दोंगा, अगर आप इस पर सीख जाते हैं, तो आप हर्मोनियम को भी असानी से प्ले कर पाएंगे, देखिए, हर्मोनियम का मैं इंट्रोड़क्शन देता हूं इसी प्यानो पर, कीबोर्ड दोनों का सेम ही होता है, बस उसमें क्या होता कि यहां दो काली सामिल रहती है, इसमें नहीं है, क्योंकि यह वेस्टर्न बजा है, अब वो हम लोग का इंडियन बजा है, तो उसमें जो अक्टेव शुरू होता है, सब तक शुरू होता है, वो पहली काली से होता है, यहां से, लेकिन इसमें यहां से होती है, सफेद से, इसलिए, तो चलिए, पले हम हर्मोनियम का इंट्रोड़क्शन दे रहा हूं, देखिए, हर्मोनियम, आप लोग जानते हैं कि हर्मोनिय हम लोग का इंगियन बाजा है तो हर्मनियम में क्या-क्या होते हैं आज उसको हम लोग जानेंगे तो हर्मनियम में तीन सब्तक होते हैं कौन-कौन सब्तक होते हैं पहले होते हैं मंद्र सब्तक सब्तक को इंगलिस में ओक्टेव करते हैं तो मन सब्तक दूसरी होगी आपकी मज सब्तक तीसरी तार सब्तक अब बात आती है कि सब्तक किसे कहते हैं तो हम लोग के इंडियन म्यूजिक में बारा सूर बनाए गए हैं उसी बारा सूर के समू को सब्तक कहते हैं इससे बात समझ में आती है कि एक सब्तक में टोटल बारा स्वर होते हैं इसी तरह अगर मिडी लोग्टेप की बात करें मत सब्तक की बात करें उसमें भारा स्वर होंगे तार सब्तक में भी बारा स्वर होंगे इसी प्रकार से तीनों सब्तक में बारा बारा स्वर होंगे अब बारा स्वर में भी तीन प्रकार की स्वर होते हैं देख लेजिए पहला होता है सूद स्वर सूद स्वर कितने होते हैं? सूद स्वर साथ होते हैं उसके बाद होता है कोमल स्वर, जो की चार होते हैं, एक होता है तिव स्वर, अब सुज स्वर कौन कौन से हैं, साथ वो ये है, सा, रे, ग, म, प, ध, न, इसी में चार कोमल स्वर होते हैं, ये रे, ये ग, ये ध, और ये न, ये कोमल होता है, ग, कोमल होता है, ध, कोमल होता है, एक तिव्र होता है स्वर जो कि मां है मां तिव्र होता है सुधमा ये तिव्र मां अगर कोई स्वर में ये नीचे लाइन रहेगा तो ये कोमल स्वर को डिनोट करता है अगर कोई स्वर में उपर लाइन रहेगा तो वो तिव्र स्वर का पहचान है जेसे इसको देख सकते है तो तीव्व एक ही होते है वह माा पर ही होंगे ऐसी लिए अब हम समझेंगे कि सा क्या अर्थ होता है रेकां निसात इतना बात हम लोग समझ गए अब बात आती है कि सा तो अगर एक स्वर सा है तो ये सा तो तीनों सब्तक में होंगे मंद्र में भी होंगे मध्र में भी होंगे तार में भी होंगे तो हम कैसे पहचान करेंगे कि ये सा मंद्र सब्तक का है ये सा मद सब्तक का है ये सा तार सब्तक का है तो अगर कोई सवर के नीचे डौटर होगा देख सकते हैं आप नजीक से ये अगर कोई सवर के नीचे डौट रहेगा तो वो मन सब्तक का सवर मना जाता है अगर कोई सवर में ना उपर डौट है ना नीचे डौट है तो वो मत सब्तक का सवर है अगर कोई सवर में उपर बिंदी है तो वो तार सब्तक का सवर है अब मत की बात आती है तो मह तीवर्मा होती है एक सुधमा होती है तो मह के को कैसे पहचानेंगे कि यह मन सब्टक का है या मत का है या तार सब्टक का है तो मह में भी वह इसने बात रहेगा अगर कोई मह के उपर नीचे बिंदा है उसके बाद उपर में लाइनिंग है यह मन स सब्तक का तिव्र मौ होगा अगर कोई स्वर के उपर लाइनिंग है तो वह मज सब्तक का होगा अगर कोई मौ के उपर बिंदा है लाइनिंग है तो वह तार सब्तक का मौ होगा इसी प्रकार अब इतनी बात समझ गया आप कि हर्मोनियम तीन सब्तक होते हैं एक सब्तक में बारा स्वर होते हैं बारा बारा तीनो सब्तक में स्वर होते हैं साथ सुद सुवर होते हैं चार कोमल सुवर होते हैं एक टीब शुर होते हैं आप यह भी देख लीजिए कि कि सुद सुवर कुन-कुन होते हैं साथ गो तो सारे गमा पधनी यह सुद है चार कोमल होता है रेगा धनी एक टीब्रमा होता है सब का अर्थ भी समझ गए अब यहां तो देख कर हम पहचान गए कि कौन कोमल है कोन सुध है अब हम हार्मोनियम की इसको कैसे पहचानेंगे यह कि वी स्वर है यह कोमल स्वर है यह सुध स्वर है अगर आप नोट्स बनाना चाहेंगे तो आप इसका श्क्यूम सोट ले सकते ह नोट्स बना सकते हं ऐब आब स्क्रिंसोट ले लिये होंगे आप अब मैं इसको आठाता हूं अब आप तो हर्मोनियम है नहीं आइन तुम्हें प्यादय पैसी हर्मों सब्सक्राइबं हएं तो इस बारे बताओने अधा हर्मों सब्सक्राइब पिर ये सफेद से ये सफेद सकते एक तक हो गया इसमें 12 वर होंगे कौंट कर लिजे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नज दस यारा 12 इसी तो तार यहां भी होगा यह तो वेस्टर्न बाजा है तो इसमें दो काली यहां नहीं है अगर यहां दो काली हम एड कर देते हैं कि यहांवी एक सब्तक बनेगा को प्रेशmmar में तो रहता है कि ये सब्तक को कहते हैं म That उसे को कहते हैं मज्जब्द सब्तक और यहांसे यहां तक इसनग तन तक इसको कहते हैं तार सब्तक अब इन तीनों में डिफरेंट क्या है तो मन सब तक में आवाज मोटी होती है अगर यहां की की अगर प्रेस करेंगे आप तो इसके आवाज मोटी रहेंगे अगर हम मिल्ग टेप के बात करें मत्सबत्टकी बात करें तो आवाज इसमें थोड़ी पतली होती है आज इस से थोड़ी नीची आवाज होती है इसमें आएंके गतार सब कटी हुई है इसलिए नहीं सुना पा रहा हूं हो सकता तो अगले वीडियो में सुनाँगा, अब देख लिजिए पहले आप ये स्वरों की पहचान कर लिजिए किसको कहेंगे सुध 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 किसको कहेंगे कोमल सुध तो हमने आप लोगों को अभी बताया कि साथ बारा स्वरों में साथ सुध स्वर होते हैं देख लिए जो सुध स्वर कोन-कोन से हैं यहां से हम लोग को सुरू करनी है यहां से सा श्टाट होती है इसको चΔर सा पहली काली यहां से यहां तर यह सुद्ध स्वड़ है साथ गो सारे गमपधनी अब चार कोमल स्वड़ ही बताए हमनों तो वह कुन्गोन से देख लेजिए रे गमपधनी यह सुद्ध रे है यह से थोड़ा डोन आएंगे तो यह कोमल रहे फिरिया धा सुद्ध है थोड़ा डोन कोमल धा यह सुद्ध नहीं थोड़ा डोन तो यह कोमल नहीं हो जाएगा अब कोमल मा नहीं होता है तिव्र मा होता है तो यह सुद्ध मा है इसे एक स्टेप आगे जाएंगे तो यह तिव्र मा है इसको कहते हैं तिव्र मा इसकी आवाज इससे थोरी तीखी होगी इसकी आवाज इससे थोरी तीखी होगी सुद्ध मां से तो आप देख लिए कौन-कौन स्वर हैं साथ सूद स्वर सा रे ग म पधनी फिर चार को मल स्वर रे ग धनी एक तिब्र स्वर म असा करते हैं कि आप स्वरों की पहचान कर लेंगे अगर आप अच्छा से पहचान कर पाएंगे तो अगली वीडियो मैं आपको अलंकार बताऊंगा और आवाज भी सुनाऊंगा कि कहां मोटी आवाज है कहां पतली है कहां तीखी है अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आगया आने वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहचें मिलते रहें लाइक करें कोमेंट करें अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि वह भी सीख सकें नमस्कार